पूछो ना यार क्या हुआ।
भले ही फ़िल्म ना चले,
जो तुमको ये दिल क्या हुआ?
लेकिन गाना सुपरहिट। झूठा इश्क, फिर एक लड़की से दो बार की शादी।
कितना पागल था मैं, कितना बेवकूफ़ था। ओह गॉड।
इस चॉकलेटी बॉय की खूबसूरती ऐसी कि हीरोइंस के ऊपर भारी पड़ती।
मेरी तरह तुम भी कभी।
अमिताभ, अनिल कपूर, श्रीदेवी इनके साथ एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट और क्यूटनेस ने लाखों हसीनाओं का दिल लूटा।
सारी दुनिया से छुप के तुमने ऐसी
और कपूर खानदान से रिश्ता होने के बावजूद ये एक्टर हमेशा स्ट्रगल ही करते रहे।
देखो ना संध्या, मुझसे ज़्यादा बदनसीब इंसान इस दुनिया में और कोई नहीं होगा।
और आखिरकार सिनेमा इंडस्ट्री ने बाहर का रास्ता दिखाया। 50 से ज़्यादा ऐसी फ़िल्में की जो सिर्फ़ लीड रोल की तलाश साबित हुई और सपोर्टिंग आर्टिस्ट का टैग मिल गया।
आपके शहर में जो क्राइम रेट चल रहा है उसके बारे में रिपोर्ट तैयार करने के लिए मुझे मेहनत करनी पड़ती।
झूठे इश्क में तो पड़े, साथ ही साथ ड्रग्स के आरोपों ने करियर खत्म कर दिया।
चार साल पहले मुझे जॉन्डिस हुआ था और आप डॉक्टर होते हुए भी बहुत परेशान हो गए थे। आपने भगवान से प्रार्थना की थी और मन्नत भी मांगी थी।
तो इस अभिनेता के बारे में जानेंगे और भी बहुत कुछ। आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक।
मेरा दीवानापन कि तेरे बिना कहीं
आज हम बात कर रहे हैं आफ्ताब शिवदसानी की, जिन्होंने अपने समय में बड़े स्टार्स को टक्कर दी और चॉकलेटी बॉय कहे जाने से मशहूर हो गए थे।
चैन हो के तुमसे मिला तुम।
अब इससे पहले कि इनका करियर, इनकी फिल्मोग्राफी या इनका कंट्रोवर्सीज के बारे में पूरा डिटेल में बात करें, आफ्ताब की कहानी की शुरुआत से बात करते हैं। आफ्ताब के पिता सिंधी और माता ईरानी थी। आफ्ताब शिवदसानी का जन्म 25 जून 1978 मुंबई में हुआ था। आफ्ताब बचपन में बहुत ज़्यादा क्यूट थे, इस वजह से टीवी कमर्शियल्स की एडवर्टाइजमेंट की लाइन उनके पास लगी रहती थी।
खबरदार, मुझे खाओगे तो दांत हिला दूँगा।
अबे जा।
Schooling Saint Xavier high school में किया, तो HR college of commerce Mumbai से अपनी डिग्री पूरी की। लेकिन आफ्ताब बचपन में ही साढ़े तीन सौ से ज़्यादा टीवी कमर्शियल्स कर चुके थे और बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट वो बॉलीवुड की बड़ी बड़ी फ़िल्मों का हिस्सा भी रह चुके थे। As a child artist Aftab को पहली बार श्रीदेवी और Anil Kapoor starrer Mister India film में ही मौका मिल गया था। फ़िल्म की कामयाबी के साथ साथ नन्हे आफ्ताब को भी नोटिस किया गया।
अरुण भैया हमें भूख नहीं लगी है। हमें सिर्फ़ नींद आई है अरुण भैया। I promise you Arun भैया हमें भूख नहीं लगी है।
Mr India के सक्सेस के बाद आफ्ताब ने और भी बाकी फ़िल्मों में एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। 1988 की फ़िल्म Shahenshah, 89 में आई ChaalBaaz, 1990 में आई Awwal Number, CID और 1994 में आई थी Insaniyat.
दीदी।
दीदी अगर आपको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा?
आफ्ताब बचपन से ही एक्टिंग बहुत अच्छी करते थे। क्रिटिक्स और ऑडियंस से उनको बहुत प्यार मिलता था, लेकिन Shahenshah फ़िल्म में खास तौर पर इनको ज़्यादा तारीफ़ मिली। उस फ़िल्म में उन्होंने सुपरस्टार अमिताभ बच्चन के बचपन का किरदार निभाया था।
डैडी मैंने साइकिल मांगी, आपको यहाँ आना पड़ा। मैं फिर कभी जिद नहीं करूँगा।
कॉलेज पास आउट के बाद आफ्ताब को अभी बड़े फ़िल्म में काम की तलाश थी और उसी वक्त राम गोपाल वर्मा उर्मिला मातोंडकर के अपोजिट मस्त फ़िल्म के लिए एक एक्टर की तलाश में थे। उन्होंने ढेरों ऑडिशन करवाए, लेकिन उनको कोई पसंद नहीं आया। तब उर्मिला की बहन ने आफ्ताब के टीवी कमर्शियल्स राम गोपाल वर्मा को दिखाए। राम गोपाल वर्मा ने भी आफ्ताब को ऑडिशन के लिए बुला लिया। आफ्ताब शिवदसानी ने ये बात खुद अपने एक इंटरव्यू में बताई है कि राम गोपाल वर्मा ने उनको एक घंटे के अंदर मिलने के लिए बुलाया था और राम गोपाल वर्मा से मिलने के बाद उन्होंने एक सीन समझाया और उन्हें परफॉर्म करने को कहा। उनके परफॉर्मेंस को देखने के बाद अगले दिन राम गोपाल वर्मा आफ्ताब के घर पर पहुँच गए और कहा कि तुम मेरी अगली फ़िल्म मस्त के हीरो हो। लेकिन मस्त तो बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित रही, लेकिन आफ्ताब की एक्टिंग को खूब पसंद किया गया और इस फ़िल्म के गाने सुपरहिट रहे।
पूछो ना यार क्या हुआ।
इस फ़िल्म में आफ्ताब के एक्टिंग के लिए बेस्ट डेब्यू के पुरस्कार भी मिले।
रुकी रुकी थी ज़िंदगी।
इसके बाद विक्रम भट्ट डायरेक्टेड फ़िल्म कसूर में इनको काम करने का मौका मिल गया।
के तुमसे मिला।
इस फ़िल्म में आफ्ताब नेगेटिव कैरेक्टर के रोल में नज़र आए, लेकिन दर्शक और क्रिटिक्स दोनों ने ही इस कैरेक्टर को बहुत सराहा, जिसे आफ्ताब ने बखूबी निभाया था।
भरोसा तो तुम्हें नहीं है मुझ पे। तुम शायद इसलिए ये सब सवाल कर रही हो ना।
और best actor in negative role के लिए जी सिने अवार्ड्स भी अपने नाम कर लिया। आफ्ताब जितनी अच्छी एक्टिंग कर रहे थे, उतने अच्छे अच्छी फ़िल्मों के ऑफर्स भी उनको मिल रहे थे। लेकिन ये सारी मल्टी स्टारर फ़िल्में हुआ करती थी, जैसे प्यार इश्क मोहब्बत, क्या यही प्यार है, आवारा पागल दीवाना, जानी दुश्मन और प्यासा, और 2003 में आई डरना मना है, हंगामा और फुटपाथ, और 2004 में आई थी मुस्कान और मस्ती।
यहाँ क्यों आया? चल के आया तेरे को क्या? चल के आया? भाग के जाएगा तू और, और हमारे पीछे क्यों आया? क्यों?
अब आफ्ताब के ज़्यादातर रोल सभी फ़िल्मों में एक जैसे ही हुआ करते थे।
कितना पागल था मैं, कितना बेवकूफ़ था। ओह गॉड।
ऐसे में उनको वर्सटाइल एक्टिंग करके खुद को साबित करने का मौका नहीं मिला, लेकिन फ़िल्म मस्ती में इनका कॉमिक टाइमिंग और डायलॉग डिलीवरी को लोगों ने बहुत पसंद किया।
मून हो या ना हो, लेकिन हर रोज हनी के साथ हनीमून तो होता ही है।
लेकिन ज़्यादातर लोगों ने इस फ़िल्म को वल्गर कॉमेडी कहा। अब मस्ती के बाद 2005 से 2019 तक आफ्ताब को सिमिलर रोल ही मिले और ज़्यादातर फ़िल्में मल्टी स्टार कास्ट वाली ही रही।
करण ने मुझे सारी सच्चाई बता दी।
मैंने तो बिल्कुल उम्मीद ही छोड़ दी थी।
2005 में आई थी दीवाने हुए पागल, फिर शादी से पहले और अनकही। 2008 में आई दे ताली और मनी है तो हनी है। 2009 में आई आलू चाट, डैडी कूल और कमबख्त इश्क। 2010 में आई फिर प्लेयर्स 1920 इविल रिटर्न्स और 2013 में आई ग्रैंड मस्ती।
दाल पक गई, तंदूर भी बन गया, लेकिन अब मैं तुम्हारे तन से दूर नहीं रह सकता।
2016 में आई क्या कूल है हम थ्री और ग्रेट ग्रैंड मस्ती और 2019 में आई थी फ़िल्म सेटर्स।
हम खाने से पहले हाथ जोड़कर ईश्वर को थैंक यू कहते हैं।
उसके बाद आफ्ताब कुछ रीजनल फ़िल्में और वेब सीरीज़ में भी नज़र आए।
किसके लिए काम करते हो?
अब तक आफ्ताब कई फ़िल्मों में काम कर चुके थे, लेकिन कहते हैं कि इन्होंने अपने रोल्स पर एक्सपेरिमेंट नहीं किए और मल्टी स्टारर फ़िल्मों में एक तरीके के ही रोल करते नज़र आए। और शायद यही वजह रही कि फ़िल्मों में इनके होने या ना होने से दर्शकों को कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा।
कन्हैया की मासी आई है, बिल्डिंग के नीचे छुप जा।
बिल्डिंग?
मतलब बेड के नीचे छुप जा।
और आगे चल के उनको वो फ़िल्में मिलना तक बंद हो गई। अब फिल्मकारों का ये मानना था कि आफ्ताब ने अपनी फ़िल्मों के सिलेक्शन में इतनी बड़ी बड़ी गलतियाँ कर दी है कि इनको नॉन सीरियस एक्टर ही मान लिया गया कि उनको स्क्रिप्ट या उनके किरदार से कोई मतलब ही नहीं रहता है। जो फ़िल्में मिली उनको साइन करते गए और सबसे ज़्यादा नुकसान उनको उन कॉमेडी फ़िल्मों से हुआ जो अश्लील डायलॉग और अश्लील कॉमेडी से भरी हुई थी।
आज की रात ये मैन तुम्हें फुल फोर्स से प्यार करेगा।
खैर, आफ्ताब की पर्सनल लाइफ के बारे में बात करें तो 2009 में आई फ़िल्म आलू चाट। इस फ़िल्म में काम कर रही अभिनेत्री आमना शरीफ से हुई। यह फ़िल्म तो बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित रही, लेकिन आफ्ताब और अमीना का प्यार परवान चढ़ते रहा।
निखिल, सब ठीक तो हो जाएगा ना? I am scared.
अब मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आफ्ताब अमीना के प्यार में बेहद पागल हो गए थे और उसे बॉलीवुड में सेटल करने के लिए एड़ी चोटी का ज़ोर लगा दिया। लेकिन देखा कि फिर भी सफलता नहीं मिल रही है तो फिर खुद ही फ़िल्म प्रोड्यूस कर डाली। वो फ़िल्म थी आओ विश करे, एक कॉमेडी फ़िल्म थी। अब इधर फ़िल्म फ्लॉप हुई और उधर उनका रिश्ता टूट गया। फिर एक बुक स्टोर के उद्घाटन के दौरान उनको एक लड़की से प्यार हो गया। स्टेज से लोगों को देखते हुए आफ्ताब कुछ बात कर रहे थे तो वही नींद दुसांझ पहले रो में बैठकर आफ्ताब को सुन रही थी। जब आफ्ताब की नज़र नींद पर पड़ी तो वो नींद को देखते ही रह गए। Aftab love at first sight के शिकार हो गए और बिना वक्त गवाए ही नींद दुसांझ को उन्होंने शादी के लिए प्रपोज कर दिया। नींद दुसांझ लंदन बेस एक पंजाबी मॉडल है जो हांगकांग में ब्रांड एडवर्टाइजमेंट का काम करती थी। कुछ हफ़्ते डेटिंग की और फिर दोनों ने सगाई कर ली और 2014 में उन्होंने शादी भी कर ली। उस वक्त जल्दी जल्दी में उनकी शादी परिवार वालों की मौजूदगी में ही हुई थी, लेकिन 2017 में उन्होंने फिर से धूमधाम से शादी की। उस वक्त आफ्ताब की शादी की न्यूज़ सोशल मीडिया पर छाई रही थी। आफ्ताब और नींद दुसांझ की जोड़ी बॉलीवुड में सबसे क्यूट कपल्स में शामिल की जाती। फिर शादी के छह साल बाद लंदन में 2000 में एक बच्ची ने उनके घर पर जन्म लिया। उस क्यूट बच्चे का नाम नव्या रखा गया। तो आफ्ताब की पत्नी नीन दुसांझ की बड़ी बहन परवीन दुसांझ की शादी कबीर बेदी के साथ हुई है। मतलब आफ्ताब और कबीर बेदी साड़ू साड़ू है। बात करें इनके कपूर खानदान के साथ रिश्ते की तो साधना के पिता और एक्ट्रेस बबीता के पिता एक्टर हरीश शिवदसानी सगे भाई थे। तो वही साधना शिवदसानी करीना कपूर और करिश्मा कपूर की मौसी लगती थी और आफ्ताब शिवदसानी एक्ट्रेस बबीता के भतीजे। इस हिसाब से आफ्ताब शिवदसानी करीना और करिश्मा के ममेरे भाई लगते हैं। खैर, आफ्ताब की कंट्रोवर्सीज की बात करें तो 2005 में ऐसी एक खबर आई थी, तब पुणे के एक क्लब में आफ्ताब शिवदसानी को निषिद्ध दवाओं के साथ पकड़ा गया। क्लब मैनेजमेंट का कहना था कि आफ्ताब क्लब में बैठकर निषिद्ध दवाओं का सेवन कर रहे थे। जब क्लब के मैनेजर ने उनको वहां से जाने को कहा तो वो भड़कने लगे और उन्होंने मैनेजर को थप्पड़ तक लगा दी। जब मैनेजर ने आफ्ताब के खिलाफ कंप्लेंट की तो आफ्ताब ने अपने पॉलिटिकल कनेक्शंस का इस्तेमाल कर उस क्लब का लाइसेंस कैंसिल करवाने का प्रयास किया। हालांकि आफ्ताब को पूछे जाने पर उन्होंने ऐसी किसी भी घटना को लेकर इनकार कर दिया था। खैर, आफ्ताब को जब पूछा गया तो उन्होंने बताया था कि जब उनके पास पैसा आने लगा तो उन्होंने पहले उनकी ज़रूरतों को पूरा किया, फिर गाड़ी ली, घर लिया, लेकिन इसके बाद उन्होंने ऐसी ऐसी चीज़ों पर पैसे खर्च करना शुरू कर दिए जहां पर खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। मतलब उन्होंने पैसे की वैल्यू करना नहीं समझा और वहीं से उनका करियर का डाउनफॉल शुरू हो गया। खैर, बात चाहे करियर की हो या फिर निजी ज़िंदगी की हो, ऐसे ढेरों उतार चढ़ावों को देखने के बाद आफ्ताब ने कभी भी हार नहीं मानी और हमेशा उन्होंने वापसी का प्रयास किया। अब भले ही आफ्ताब का फिल्मी करियर कुछ खास न रहा हो, लेकिन अपने प्रोडक्शन हाउस और इवेंट्स के जरिए वो अच्छी कमाई कर लेते हैं।
तुझे पूरा सुन लेना चाहिए था। क्या? मैं तो कह रहा था ना कि महेंद्र अपनी कहानी बता रहा था और तू।
आफ्ताब अपने परिवार के साथ मुंबई में रहते हैं और काम में खुद को व्यस्त रखते हैं। तो दोस्तों, आपको ये आफ्ताब शिवदसानी की जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर और भी जानकारी आपके पास आफ्ताब शिवदसानी के बारे में होगी तो हमें कमेंट करके अवश्य शेयर करें। बॉलीवुड की ऐसी किसी इंटरेस्टिंग खबर के साथ फिर से आपके साथ अगले वीडियो में होगी मुलाकात। इस वीडियो को लाइक करें और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली कहानी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।